सो गाइस आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप जो है message करने का ट्राई करते हैं, नॉर्मल message इनबॉक्स में करने का ट्राई करते हैं किसी को भी, आपको प्रॉब्लम आ जाती है कुछ इस तरह से trouble sending check option. यहाँ पर trouble sending की प्रॉब्लम अगर आपको देखने को मिल रही है आपके एंड्रॉयड के अंदर, एंड्रॉयड Mobile के अंदर, तो इसका सोल्यूशन क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल ये प्रॉब्लम कब आती है, जब आपके यहाँ पर जो है जो नेटवर्क्स वगैरह होते हैं, सिग्नल्स वगैरह होते हैं जो लो होते हैं, जब आपके टावर्स वगैरह नहीं आते हैं, तो उसका सोल्यूशन क्या है, एयरप्लेन मोड को ऑन करिए। जैसे आपके एयरप्लेन मोड को ऑन कर देंगे नेटवर्क्स चले जाएंगे, फिर इसको 10 से 20 सेकंड ऑन रखने के बाद बंद करिए, तो आप देखेंगे नेटवर्क से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, सिग्नल से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, वो सॉल्व हो जाएगी, नेटवर्क रिफ्रेश होकर आ जाएंगे और सिग्नल्स रिफ्रेश होकर आ जाएंगे, problem solve हो जाएगी, ईजिली आपके जो message हैं सामने वाले के पास सेंड हो जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। Then उसके बाद आपको क्या करना है, जब भी आप किसी को message करते हैं, message में आप आते हैं स्टार्ट चैट, आपको क्या चेक करना है, जैसे मैं इस बंदे को message करने का ट्राई करता हूँ, अब मैं इस पर्सन को message करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं हाय हेलो जो भी है। तो आपको सबसे पहले क्या देखना है, आपकी सिम देख लेनी है कि कौन सी आपने सेलेक्ट कर रखी है। जिस सिम में आपका रिचार्ज होगा वो यहाँ से सेलेक्ट कर लें, ठीक है। अगर जिस सिम में भी सिलेक्ट आपने रिचार्ज नहीं है और वो सिलेक्ट करके रखी हो तो आपको प्रॉब्लम आएगी उसमें। तो पहले अपनी सिम को यहाँ से देख लीजिए कौन सी सिम आपकी सिलेक्ट हो रखी है, सिम सेलेक्ट कर लें, problem solve हो जाएगी। जिसमें रिचार्ज हो तो आपका जो है problem solve हो जाएगा, वही सिम आपको सिलेक्ट कर लेनी है यहाँ से क्लिक करने के बाद। फिर उसके बाद आपको क्या करना है और किस बात का ध्यान रखना है, लॉन्ग प्रेस करना अपने पावर बटन पर और यहाँ पर रिस्टार्ट या रिबूट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अपने Mobile को या तो रिस्टार्ट करिए या फिर रिबूट करिए, दोनों में से कुछ भी करिए, प्रॉब्लम देखेंगे आपकी चुटके में सॉल्व हो जाएगी। ये काम आप कर लीजिएगा। Then problem as it is फिर भी बनी रहती है, तो उसके बाद आपको क्या करना है, आपको आना है आपके सेटिंग्स के अंदर, स्क्रॉल करना है नीचे, ऐप्स में आना है, ऐप्स में आने के बाद मैनेज ऐप्स में आइए और यहाँ पर आपको सर्च बार में message ऐप देखने को मिलेगा। तो message ऐप है, इसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद यहाँ से क्लियर डेटा पर क्लिक करिए, इसका क्लियर कैच कर लीजिए, ठीक है, इसका क्लियर कैच कर लीजिए, प्रॉब्लम देखेंगे आपकी चुटकी में सॉल्व हो जाएगी। बस यही कुछ सॉल्यूशंस थे। फिर भी आपको प्रॉब्लम आती है message सेंड करने में, message app problem trouble sending फिर वो दिखाता है, तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you.